मैं शिल्पा दोलिया रेजोनेंस से ResoMEx Division में आपका स्वागत करती हूँ। जो अपनी मैजिकल मैट्रिक्स की जो सीरीज चल रही थी उसमें अपन ने Addition, Multiplication, Subtraction, Division सब करवाया है। तो आपको हमारी वीडियो अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज अपन पढ़ते हैं Square. Square क्या होता है? तो टू सेम नंबर का Multiplication जो होता है उसको Square बोलते हैं। तो Square में आज अपन पढ़ेंगे बेस सब बेस मेथड और डुप्लेक्स मेथड। तो ये वीडियो पूरी देखने के बाद आप किसी भी नंबर का Square हो, चाहे वो सिंगल डिजिट हो, चाहे डबल डिजिट हो या थ्री डिजिट हो, फोर डिजिट हो, फाइव डिजिट हो, किसी भी नंबर का Square आप बहुत इजीली कर पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, ठीक है। तो सबसे पहले बेस सब बेस मेथड। बेस सब बेस मेथड जो है आपने Multiplication में भी पढ़ा था, उससे अपन Square भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो अपन कैसे करते हैं देखिएगा। 93 का अपन को Square करना है, तो वहाँ क्या करते थे अपन, जो 93 था वो जो है वो 100 से कितना कम होता है, 7 कम होता है। तो पहले क्या करते थे, यहाँ पे 7 का Square करना है, ठीक है, वो हो जाएगा 49। फिर 93 जो है उसमें से 7 माइनस सेवन को 8 करना है, तो हो जाएगा 86। ये अपने पास आंसर हो गया। मैं आपको पूरा बताऊंगी बट आप पहले देख लीजिएगा इजीली कैसे करते हैं। 87 जो है वो 100 से कितना कम है, 13 कम है, तो 13 का Square 169, ठीक है। 1 को अपन कैरी की तरह यूज़ करेंगे, ठीक है। 87 में से 13 को माइनस थर्टीन को 8 करना है, ठीक है, तो वो कितना हो जाएगा 74, ठीक है। तो 74 में 1 8 कर देना है, हो जाएगा 75 69। देखो कितना इजीली हो रहा है। तो अब मैं स्टेप बाय स्टेप समझाती हूँ आपको कि कैसे किया है, ठीक है। 93 जो है वो 100 से कितना कम है, 7 कम है। तो वहाँ अपन इनका Multiplication करते थे जो दो नंबर आते थे, बट यहाँ पे, यहाँ पे 7 जो है वो सेम नंबर होगा, इसलिए इसका Square कर देंगे तो हो जाएगा 49, ठीक है। और फिर क्या करते थे, जो क्रॉस, क्रॉस में जो नंबर होता था उनका Addition करते थे, बट यहाँ पे क्रॉस में भी 7 ही होगा तो इनका Addition कर देंगे। 93 में माइनस सेवन को 8 करना है तो हो जाएगा 86। ये अपने पास आंसर हो गया। ये था अपना बेस सब बेस मेथड। ऐसे ही ये वाला क्वेश्चन है, 87 जो है वो 100 से कितना कम है, 13 कम है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप 13 का अपन को Square करना है तो हो जाएगा 169, ठीक है। सेकंड स्टेप क्या थी, इसमें इसको 8 करना है, 87 में माइनस थर्टीन को 8 करना है तो क्या हो जाएगा 74, ठीक है। अब यहाँ पे 69 रखना है क्योंकि बेस अपन 100 मान के चल रहे हैं, इसलिए यहाँ पे ओनली 2 डिजिट ही रखनी है और 1 का इधर Addition कर देना है तो हो जाएगा 75 69। हो गया, आया समझ? कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। ये है अपने पास 75, अपन को 75 का Square देखना है, ठीक है। तो 75 जो है वो 100 से कितना कम है, 25 कम है, तो फर्स्ट स्टेप 25 का Square 6 2 5, तो सिक्स टू फाइव का ट्वेंटी फाइव रखना है और सिक्स अपना कैरी हो जाएगा। ठीक है, सेवेंटी फाइव में से फिर अपन को क्या प्लस करना है, माइनस ट्वेंटी फाइव, क्योंकि ये हंड्रेड से कितना कम है, ट्वेंटी फाइव कम है। ठीक है, तो ये आ जाएगा फिफ्टी। सेवेंटी फाइव में से एट करेंगे माइनस ट्वेंटी फाइव तो क्या आएगा फिफ्टी। फिफ्टी में सिक्स ऐड कर देना तो हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, हो गया। ठीक है, पूरा स्टेप से समझाती हूँ। सेवेंटी फाइव जो है वो हंड्रेड से कितना कम है, ट्वेंटी फाइव कम है। स्टेप फर्स्ट इसका square six two five, step two इसमें से इसको ऐड करना है तो हो जाएगा फिफ्टी सिक्स का इधर Addition हो जाएगा तो हो जाएगा फिफ्टी सिक्स ट्वेंटी फाइव। आ गया आंसर। वन ट्वेंटी फाइव जो है वो हंड्रेड से कितना ज़्यादा है, ट्वेंटी फाइव ज़्यादा है, तो ट्वेंटी फाइव का square six two five, six two five का ट्वेंटी फाइव, सिक्स गया कैरी में। वन वन ट्वेंटी फाइव में क्या ऐड करना है, प्लस ट्वेंटी फाइव, तो क्या आ जाएगा वन फिफ्टी। वन फिफ्टी में सिक्स ऐड करना है तो हो जाएगा वन फिफ्टी सिक्स। ये अपने पास आंसर आ गया। ठीक है, आ रहा है समझ? अब पूरा स्टेप से समझाती हूँ। वन ट्वेंटी फाइव जो है वो हंड्रेड से कितना ज़्यादा है, ट्वेंटी फाइव ज़्यादा है। स्टेप फर्स्ट इसका Square करना है तो six two five. Step second इसमें इसका Addition करना है तो वन फिफ्टी, टू डिजिट रखनी है, सिक्स को इधर ऐड कर देना है तो हो जाएगा वन फिफ्टी सिक्स, ट्वेंटी फाइव अपने आंसर हो गया। ठीक है, ये था अपना बेस मेथड। अब अपन पढ़ते हैं डुप्लेक्स मेथड। डुप्लेक्स मेथड से आप कोई सा भी नंबर हो, चाहे वो टू डिजिट हो, थ्री डिजिट हो, फोर डिजिट हो, फाइव डिजिट हो, इजीली आप उसका Square कर सकते हैं। तो क्या होता है डुप्लेक्स मेथड, सबसे पहले ये स्टेप्स अपन को समझनी होगी डुप्लेक्स मेथड के लिए। ठीक है, तो कोई भी सिंगल डिजिट है, अगर उसका आपको डुप्लेक्स करना है तो आप क्या करोगे, ए Square. जैसे कि एक नंबर है अपने पास, ये टू, टू का आपको डुप्लेक्स निकालना है तो क्या करोगे, टू का Square कर दोगे, तो टू का डुप्लेक्स क्या आ गया अपने पास, फोर। ठीक है, अब क्या करना है, यहाँ पे हाँ टू डिजिट नंबर है, ठीक है, उसका डुप्लेक्स कैसे निकालते हैं, उन दोनों नंबर का Multiplication करना है और फिर ट्वाइस करना है। तो ये आ गया अपने पास टू ए बी। ठीक है, जैसे वन टू कोई टू डिजिट नंबर है, इसका अपन को डुप्लेक्स निकालना है, तो क्या करेंगे, इन दोनों का Multiplication करेंगे और ट्वाइस कर देंगे, तो two into one into two, तो ये ट्वेल्व का डुप्लेक्स क्या आ जाएगा, फोर। ठीक है, आया समझ। थ्री डिजिट नंबर है, उसका अपन को डुप्लेक्स निकालना है तो अपन क्या करेंगे, ये जो नंबर है इनका आपस में Multiplication करके ट्वाइस करेंगे और मिडिल वाले नंबर का Square करेंगे और उनको आपस में ऐड कर देंगे। एग्जाम्पल से समझाती हूँ। वन टू थ्री है अपने पास, इसका अपन को डुप्लेक्स निकालना है, तो क्या बताया मैंने, इन दोनों नंबर का Multiplication करना है और उनका ट्वाइस करना है, तो तीन दुआ छः प्लस मिडिल वाले नंबर का Square करके उसमें ऐड करना है, तो हो जाएगा फोर, ये हो गया अपने पास टेन। ठीक है, अब ये नंबर है अब फोर डिजिट नंबर है अपने पास, तो इसका डुप्लेक्स कैसे निकालेंगे? वन टू थ्री फोर है अपने पास, तो क्या करना होता है कि जो ये वाले नंबर है, लास्ट वाले नंबर, इनका Multiplication करके ट्वाइस करना है, प्लस मिडिल वाले जो नंबर है उनका उनका Multiplication करके ट्वाइस करना है और उनको आपस में ऐड कर देना है। ठीक है, एग्जाम्पल से समझिएगा। इन वाल इन दोनों नंबर का लास्ट जो टू नंबर है उनका Multiplication करना है और ट्वाइस करना है, तो चार दुआ आठ। ठीक है, अब प्लस ये मिडिल वाले नंबर नंबर जो है उनका Multiplication करके ट्वाइस करना है, तो छः दुआ बारह। ठीक है, ये हो गया अपने पास ट्वेंटी। ठीक है, अगर फाइव डिजिट नंबर आया है तो क्या करना है, इन दोनों लास्ट वाले नंबर का Multiplication करना है और ट्वाइस करना है। ठीक है, फिर प्लस ये वाले नंबर है इनका Multiplication करके ट्वाइस करना है, प्लस मिडिल वाला नंबर है उसका Square कर Square करना है। तो आपको एक पैटर्न समझ आ रहा होगा कि क्या हो रहा है। जब भी अगर अपने पास ओड नंबर्स आते हैं तो अपन क्या करते हैं, लास्ट वाले नंबर का Multiplication करते हैं, ट्वाइस करते हैं और मिडिल वाले नंबर का Square कर देते हैं। ठीक है, और अगर यहाँ पे इवन नंबर आ रहा है तो लास्ट टू डिजिट का Multiplication करेंगे, ट्वाइस करेंगे, फिर मिडिल वाले नंबर जो है उनका Multiplication करेंगे, ट्वाइस करेंगे और उनको ऐड कर देंगे। ठीक है, इसका एग्जाम्पल देखिएगा, वन टू थ्री फोर फाइव, ये कोई फाइव डिजिट नंबर, इसका अपन को डुप्लेक्स निकालना है। तो कैसे करेंगे, इन दोनों का Multiplication करके ट्वाइस करना है, यानी कि यहाँ हो जाएगा टेन। ठीक है, इनका Multiplication करके ट्वाइस करना है, चार दो आठ, आठ दो आठ सोलह, प्लस मिडिल वाले नंबर का अपन को Square करना है, तो हो जाएगा नाइन। ठीक है, तो कितना हो गया अपने पास ट्वेंटी फाइव, तो ये हो गया, और थर्टी फाइव अपने इसका डुप्लेक्स निकल के आ गया। ठीक है, अब इनको अपन कैसे क्वेश्चन में यूज़ करेंगे मैं आपको समझाती हूँ। ये मेरे पास नाइन्टी सेवन का Square, तो नाइन्टी सेवन का Square कैसे निकालेंगे, सेवन का सिंगल डिजिट है, सेवन का Square फोर्टी नाइन, फोर कीरी गया, नौ सत्ते तिरसठ, दुआ एक सौ छब्बीस प्लस चार एक सौ तीस, केरी गया थर्टीन, नाइन का square eighty one, eighty one plus thirty ninety four. मैं पूरा स्टेप से समझाऊंगी बट मैं क्विकली करके बता रही हूँ आपको। एटी फाइव का करना है तो फाइव का Square करेंगे, फाइव टू केरी गया, ठीक है, आठ पंजे चालीस, दो अस्सी प्लस टू बयासी, केरी गया एट, एट का Square करेंगे सिक्सटी फोर और एट सेवेंटी टू, ये अपने पास आंसर हो गया। अब मैं पूरा स्टेप से आपको समझाती हूँ। फर्स्ट क्या करना है, सिंगल डिजिट नंबर ले, लेना है, यानी कि सेवन का Square करना है, सेवन का square forty nine. Second step two digit लेने, फिर इनका डुप्लेक्स निकालना है। टू डिजिट नंबर का क्या बताया था मैंने, इन दोनों का Multiplication करके ट्वाइस करना है, तो नौ सत्ते तिरसठ दुआ एक सौ छब्बीस प्लस, ये प्लस बाद में होगा, एक सौ छब्बीस यहाँ लिख देना है। ठीक है, अब थर्ड स्टेप क्या है, इधर से नंबर लेंगे और एक नंबर छोड़ते जाएंगे। ठीक है, अब लास्ट में क्या करना है, नाइन का Square करना है, नाइन का Square एटी वन, ठीक है, सिंगल डिजिट लेनी है, फोर को, फोर का इधर Addition कर देना है, हो जाएगा वन थर्टी, जीरो लिखेंगे, थर्टीन का इधर Addition कर देना है तो हो जाएगा नाइन्टी फोर, जीरो नाइन अपने पास आंसर आ गया। ठीक है, अब यहाँ पे एट्टी फाइव फर्स्ट स्टेप क्या है, फाइव का Square ट्वेंटी फाइव, सेकेंड में क्या करना है, टू डिजिट नंबर लेना है तो आठ पंजे चालीस, चालीस दुआ अस्सी, ठीक है, यहाँ जाएगा अस्सी। ठीक है, अब इधर से नंबर लेने तो एट का अपन को Square करना है, हो जाएगा सिक्सटी फोर। ठीक है, करिएगा, टू का इधर Addition हो जाएगा, ये हो जाएगा एटी टू, एट का इधर Addition हो जाएगा तो हो जाएगा अपने पास सेवेंटी टू, तो सेवेंटी टू ट्वेंटी फाइव अपने पास आंसर आ गया। ये थे टू डिजिट नंबर। अब देखिएगा थ्री डिजिट नंबर का अपन कैसे निकालेंगे Square यूजिंग डुप्लेक्स मेथड। ठीक है, स्टेप फर्स्ट फाइव का Square करेंगे, ट्वेंटी फाइव, फाइव लिखा, टू कैरी में गया। ठीक है, अब टू डिजिट नंबर लेना है तो पाँच दुआ दस दुआ बीस, बीस और दो बाईस, हासिल लगा टू। ठीक है, अब थ्री डिजिट नंबर लेने तो पंद्रह दुआ तीस प्लस प्लस मिडिल वाले नंबर का Square तीस प्लस चार चौंतीस, चौंतीस में दो जोड़ेंगे छत्तीस, कैरी गया थ्री। ठीक है, अब इधर से नंबर लेना है, एक नंबर को छोड़ते जाना है तो टू डिजिट नंबर है, तीन दुआ छः, छः दुआ बारह, बारह प्लस तीन पंद्रह, हासिल लगा एक, फिर इधर से एक नंबर छोड़ना है, थ्री का Square करना है, नाइन, नाइन और एक टेन हो गया। ठीक है, ये अपने पास आंसर हो गया। अब पूरा करके बताती हूँ आपको मैं। फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट में क्या करना है, फाइव का Square करना है तो हो जाएगा, मतलब सिंगल डिजिट का डुप्लेक्स क्या बताया था मैंने, उसका Square. ठीक है, अब टू डिजिट नंबर लेने तो टू डिजिट के लिए डुप्लेक्स क्या था, दोनों नंबर का Multiplication करके ट्वाइस करना है, पाँच दुआ दस, दस दुआ बीस। ठीक है, अब क्या करना है, थ्री डिजिट नंबर लेना है तो थ्री डिजिट नंबर के लिए क्या बताया था मैंने, इन दो, इन दोनों नंबर्स का अपन को Multiplication करना है, ट्वाइस करना है और मिडिल वाले नंबर का Square करके उसमें एट करना है। तो पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूना तीस प्लस मिडिल वाले नंबर का Square फोर, टू का Square फोर, तो हो जाएगा थर्टी फोर। अब इधर से एक नंबर छोड़ते जाना है तो यहाँ से क्या करना है, टू डिजिट नंबर है थर्टी टू, थर्टी टू का डुप्लेक्स क्या होगा, तीन दुआ छः, छः दुआ बारह और लास्ट में थ्री का Square यानी कि नाइन। ठीक है, अब क्या करना है, फाइव, टू का इधर Addition कर देना है, हो जाएगा ट्वेंटी टू। ठीक है, फिर टू का इधर Addition करना है, हो जाएगा थर्टी सिक्स, थ्री का इधर Addition करना है, हो जाएगा फिफ्टीन, फिर वन का इधर Addition कर देना है, हो जाएगा टेन। ये अपने पास आंसर आ गया। ठीक है, ऐसे ही देखिए फाइव सिक्स टू का अपन को Square निकालना है तो स्टेप फर्स्ट टू का Square फोर, स्टेप टू छः दुआ बारह, बारह दुआ चौबीस, चौबीस का चार हासिल लगा टू, स्टेप थर्ड, इन तीन नंबर का डुप्लेक्स निकालना है। पाँच दुआ दस, दस दुआ बीस, बीस प्लस सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, ये हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में टू जोड़ेंगे तो फिफ्टी एट, कैरी गया फाइव। अब इन दोनों का निकालना है, छः पंजे तीस, दुआ साठ, साठ और साठ में फाइव जोड़ेंगे तो सिक्स पैंसठ हो जाएगा, कैरी गया छः, लास्ट में फाइव का स्क्वायर तो ट्वेंटी फाइव और सिक्स थर्टी वन, ये अपने पास आंसर आ गया। ठीक है, अब पूरा करके बताती हूँ। फर्स्ट में क्या करना है, फोर का स्क्वायर करना है, टू का स्क्वायर करना है जो अपने पास फोर आएगा। ठीक है, अब इन दोनों नंबर का Multiplication करके ट्वाइस करना है, टू डिजिट का डुप्लेक्स निकालना है, छः दुआ बारह, बारह दो बारह दुआ चौबीस। ठीक है, थ्री डिजिट के लिए क्या बताया था, इन दोनों का Multiplication करके ट्वाइस करना है, मिडिल वाले नंबर का स्क्वायर करके उसमें ऐड करना है। तो पाँच दुआ दस दुआ बीस plus thirty six, twenty plus thirty six, ये हो जाएगा अपने पास फिफ्टी सिक्स। ठीक है, अब इधर से एक नंबर छोड़ते जाना है, तो छः पंजे तीस दुआ साठ, यहाँ से छः पंजे तीस दुआ साठ। ठीक है, लास्ट में ये इस लास्ट वाले नंबर का स्क्वायर यानी कि ट्वेंटी फाइव लिख देना है। फोर फोर टू का इधर Addition कर देना है तो हो जाएगा फिफ्टी एट, एट लिखा, फाइव का इधर Addition सिक्सटी फाइव हो गया, सिक्सटी फाइव का फाइव, सिक्स का इधर एट कर देना हो जाएगा थर्टी वन, ये अपने पास आंसर हो गया। ठीक है, तो ये थ्री डिजिट फोर डिजिट सबके लिए एप्लीकेबल होगा और कितना इजीली हो रहा है, आपका टाइम सेव हो रहा है और एक सिंगल लाइन में आपका स्पेस भी बच रहा है इसमें, तो ये बहुत अच्छा मेथड है आपके लिए। ठीक है, अब आपको इसका फोर सिक्स टू फाइव का स्क्वायर निकालना है, तो स्टेप फर्स्ट फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, टू कैरी गया। ठीक है, अब क्या करना है, टू डिजिट का डुप्लेक्स निकालना है, तो पाँच दुआ दस दुआ बीस प्लस टू बाईस, कैरी गया टू। ठीक है, अब थ्री डिजिट का डुप्लेक्स निकालना है, तो छः पंजे तीस, छः पंजे तीस दुआ साठ प्लस यहाँ पे टू का स्क्वायर फोर, सिक्सटी फोर हो गया, सिक्सटी फोर में टू जोड़ा तो सिक्सटी सिक्स, कैरी गया सिक्स। अब फोर डिजिट का निकालना है, फोर डिजिट का मैंने कैसे बताया था, लास्ट वाले नंबर का स्क्वायर आपस में Multiplication करके ट्वाइस करना है और मिडिल वाले नंबर जो है उनका आपस में Multiplication करके ट्वाइस करना है, उन दोनों को आपस में ऐड कर देना है। तो चार चार का पाँच से करेंगे तो पाँच चौके बीस, बीस प्लस बीस का ट्वाइस करना है फोर्टी, छः दुआ बारह, बारह दो चौबीस, तो हो जाएगा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर में आपको सिक्स एट करना है तो हो जाएगा सेवेंटी सेवन कैरी गया। अब थ्री डिजिट नंबर लेना है, एक नंबर इधर से छोड़ते जाना है। ठीक है, अब इसका करेंगे तो चार दुआ आठ दुआ सोलह प्लस छत्तीस, तो आ जाएगा आपके पास फिफ्टी टू, फिफ्टी टू में सेवन एट करना है, हो जाएगा फिफ्टी नाइन। ठीक है, कैरी गया फाइव। ठीक है, अब यहाँ से ये टू डिजिट है, इसका अपन को डुप्लेक्स निकालना है, तो छः चौक चौबीस दुआ अड़तालीस, अड़तालीस में फाइव एट करना है हो जाएगा फिफ्टी थ्री, फिर अपना कैरी गया फाइव, ठीक है। तो चार चार का फिर Square करेंगे सिक्सटीन और फाइव ट्वेंटी वन, ये अपने पास आंसर आ गया, ठीक है। एक सिंगल लाइन में हो रहा है, कितना इजीली हो रहा है। जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आपसे भी बनने लगेंगे, ठीक है। इसका अब पूरा बता बताती हूँ मैं। फाइव का Square करना है पहले ट्वेंटी फाइव, ठीक है। उसके बाद इन दोनों डिजिट का निकालना है अपन को, तो पाँच दुआ दस दुआ बीस, ठीक है। थ्री डिजिट के लिए इनका Multiplication ट्वाइस प्लस मिडिल वाले नंबर का Square, छः पंजे तीस दुआ साठ प्लस चार चौंसठ। फोर डिजिट के लिए इन दोनों का Multiplication ट्वाइस चा, चार का पास से करेंगे बीस दुआ चालीस, फिर इनका आपस में करेंगे छः दुआ बारह दुआ चौबीस, ये हो जाएगा सिक्सटी फोर, ठीक है। अब इधर से करना है, एक नंबर छोड़ना है, तो चार दुआ आठ दुआ सोलह प्लस छत्तीस, हाँ यहाँ पे हो जाएगा सोलह प्लस छत्तीस आपके पास हो जाएगा फिफ्टी टू, ठीक है। अब छः चौक चौबीस दुआ, ये तीन नंबर का हो गया आपके पास, ठीक है। छः दुआ चौबीस दुआ अड़तालीस, फिर लास्ट वाले नंबर का Square हो जाएगा सोलह, ठीक है। अब यहाँ पे लिख देना फाइव, टू का इधर Addition कर देना है टू, हो जाएगा twenty two, sixty six, six का इधर Addition कर देना है सेवेंटी, सेवन का इधर Addition कर देना है फिफ्टी नाइन, फाइव का इधर Addition कर देना हो जाएगा फिफ्टी थ्री, फिर फाइव का इधर Addition कर देना हो जाएगा ट्वेंटी वन। ये अपने पास आंसर आ गया, ठीक है। एक और फोर डिजिट का एग्जाम्पल देखिएगा, ये है सिक्स टू थ्री फोर, इसका अपन को Square करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, लास्ट में फोर का मल्टी फोर का क्या हो जाएगा, Square हो जाएगा, सिंगल डिजिट के लिए Square होता है, ठीक है। अब टू डिजिट लेंगे चार, तो थ्री, थ्री का फोर से करेंगे ट्वेल्व और उसका ट्वाइस ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ठीक है। थ्री थ्री डिजिट के लिए क्या था, इन दोनों का Multiplication करना है, मिडिल वाले नंबर का Square करके उसमें ऐड करना है, तो चार दो आठ दो सोलह प्लस नौ ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब क्या करना है, छः का चार से करना है, तो छः चौक चौबीस, चौबीस दुआ अड़तालीस प्लस छः दुआ थ्री का टू से करना है प्लस उसका ट्वाइस करना है, तो हो जाएगा सिक्सटी, ठीक है। ये ये वाले नंबर का हो गया। अब एक नंबर इधर से छोड़ते जाना है, तो छः का थ्री से छः तिया अट्ठारह दुआ छत्तीस प्लस चार तो हो जाएगा फोर्टी, ठीक है। अब छः दुआ बारह दुआ चौबीस और लास्ट वाले नंबर का Square करना है, हो जाएगा थर्टी सिक्स, ठीक है। अब लिख देना है, ठीक है। ये हो गया सिक्स, वन का इधर Addition हो जाएगा twenty five, two, twenty five का टू इधर Addition हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, टू का इधर Addition हो जाएगा, हो जाएगा सिक्सटी टू, सिक्सटी टू का टू लिख दिया, सिक्स का इधर Addition हो जाएगा फोर्टी सिक्स, ठीक है। फोर का इधर Addition हो जाएगा, हो जाएगा ट्वेंटी एट, फिर टू का इधर Addition हो जाएगा तो हो जाएगा थर्टी एट, ये अपने पास आंसर हो गया। ठीक है, ये था फोर डिजिट नंबर। अब मैं आपको एक होमवर्क दे रही हूँ, वो आप करिएगा। Five seven seven five three six two का आपको Square निकालना है, ये फाइव डिजिट नंबर है, ये आप करिएगा, आपको आता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। ये था अपना Square Trick और नेक्स्ट वीडियो में अपन देखेंगे स्क्वायर रूट कैसे निकालते हैं। Thank you.